Yamaha India ने अपने the call of the blue अभियान को बढ़ावा देने के लिए एक सोशल मीडिया पोस्ट जारी किया है। इस प्रमोशनल वीडियो में कई ऐसे उत्पाद दिखाए गए हैं जिनके हमारे यहाँ आने की उम्मीद है। दिलचस्प बात यह है कि बेहद लोकप्रिय XSR 155 भी इस वीडियो का हिस्सा है, जो इसके भारत में जल्द ही आने का संकेत हो सकता है। हालांकि यह भारत में कभी बिक्री के लिए उपलब्ध नहीं हुई, लेकिन Yamaha XSR 155 हमारे देश में सबसे चर्चित छोटी बाइकों में से एक रही है। इसकी खासियत यह है कि यह इंजन और अधिकांश चेसिस घटकों सहित R15 और MT-15 के समान प्लेटफॉर्म पर आधारित है। हालांकि यह एक आधुनिक क्लासिक डिजाइन समेटे हुए है, जिसे अधिकांश लोग पसंद करते हैं। XSR 155 के भारत में बहुत पहले आने की उम्मीद थी, जब Yamaha ने भारत विशिष्ट FZE लॉन्च किया था। अब Yamaha भारत में कई अंतर्राष्ट्रीय मॉडल लाने की योजना बना रही है, जिसमें MT-9 भी शामिल है, जिसे हमने हाल ही में जापान में चलाया था। Yamaha के प्रचार वीडियो में MT-7, R7 और टेनेरे 700 भी शामिल हैं, जो सभी भारत के लिए विचाराधीन हैं। जबकि XSR 155 उसी वीडियो का हिस्सा होना भारत में इसके लॉन्च का संकेत हो सकता है, लेकिन उनसे संपर्क करने के बाद हमें Yamaha से इस बारे में कोई पुष्टि नहीं मिली। यदि Yamaha XSR 155 भारत में लॉन्च होती है और इसकी कीमत भी अच्छी है, तो यह रॉयल एनफील्ड हंटर 350 और TVS Ronin जैसी बाइक्स का एक मजबूत विकल्प हो सकती है।